ममता बैनर जी पे आती हूँ चीफ मिनिस्टर ने कहा है कि बीजेपी जो है ये हिंदू मुसल्मान का खेल कर रहे हैं और उन्होंने का ओडियन्स को कहा कि आपकी प्रॉपटियां छिन जाएंगी आपके बच्चों का एजूकेशन खतम हो जाएगा आपको डिटेंशन कैम्प में भेज दिया जाएगा और डिटेंशन कैम्प अल्रेडी है तो ये सीए के जरिये 15 से लेके 20 लाख लोगों की सिटिजन्शिप छीन ली जाएगी देखे मैं ममता जी को करबद निविदन आपके इस कारेक्रम के माध्यम से करना चाहता हूँ पुलिटिक्स करने के हजारों मंच है प्लीज बंगलादेश से आएउए बंगाली हिंदू का अहीत मत करिए आप खुद बंगाली हैं बंगलादेश से जो बंगाली हिंदू आए हैं इनको नागरिक्ता देने के लिए एक कानून है महमताजी को मैं खुली चुनोती देता हूँ इस कानून की धारा में से किसी की नागरिक्ता छिनने की एक धारा वो बता दे सारोजनिक रूप से वो खौप पैदा कर रही है हिंदू और मुसल्मानों के बीच में विखवाद कराना चाहती है ममताजी इसको मत रोकिये करने जैसा काम है गुसपेट रोकिये नहीं रोक रही है वो नहीं कर रही है आप हमें कॉपरेट नहीं करें आसाम में कंप्लीट गुसपेट रोक गया है कि वहाँ भारतिय जैनता पार्टी का सासना है किस तादात तक गुसपेट हुआ है और कब से हो रहा है देखे इसके अधिकरूत आंकड़े जब तक राज कॉपरेट न करें ढूनना बहुत लिक्कत होती है क्योंकि कलेक्टर के हाथ में पूरा मस्त नहीं और डिटेंशन कै मैं मानता हूं कि अगर इसी प्रकार की पॉलिटिक्स आप करेंगे इतने महतवपून राष्टिय सुरक्सा के मुद्दे के साथ एपीस्मेंट की पॉलिटिक्स करकर घुसपेट होने देंगे जो सरनार्थ ही आया है उनको नागरिक्ता देने का विरोध करेंगे तो जनता के साथ नहीं रहेगी ममता जी को सरनार्थ ही और घुसपिठ ही दो सब्दक के बीच का अंतर ही मालूम नहीं है या जान के नहीं कर रही है अब मैं तो जो बोलती है वो सच मानता हूं इसलिए कह रहा हूं मालूम नहीं